हेलो स्टूडेंट, हमारे इंजीनियरिंग मटेरियल चैनल पे आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के इस वीडियो में हम Solid waste management के बारे में जानेंगे। Solid waste management कैसे करते हैं तो आज के इस टॉपिक में देखेंगे। तो देखिए, मैन मैन एंड एनिमल्स के क्रियाकलापों से उत्पन्न व्यर्थ एवं अनयूजलेस सॉलिड मटेरियल जो बेकार समझकर फेंक दिए जाते हैं, सॉलिड वेस्ट कहलाते हैं। अर्थात मनुष्य एवं जानवरों के द्वारा एनिमल्स के क्रियाकलापों से उत्पन्न जो व्यर्थ एवं अनयूजलेस सॉलिड पदार्थ होते हैं हैं जो बेकार समझकर फेंक दिए जाते हैं, ऐसे पदार्थ को हम सॉलिड वेस्ट कहलाते हैं। तो जैसे कि सिटीज़ एंड विलेज में हाउस से गार्बेज कलेक्ट करके बाहर डस्टबिन में फेंक दिया जाता है। जैसे कि गाँव, शहर और गाँव में, घरों में गार्बेज कलेक्ट करके बाहर डस्टबिन में फेंक दिया जाता है। इंडस्ट्रीज से भी कई प्रकार का Solid waste material निकलता है, अर्थात औद्योगिक कारखानों से भी कई प्रकार के Solid waste material निकलता है। और इन सब का संचित, इन सब का उचित समापन न करने पर ये ये एनवायरनमेंट को प्रदूषित करते हैं और ये डेंजरस पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। अर्थात ये जो Solid waste material होते हैं, इनका उचित समापन न करने पर ये क्या करते हैं, पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं और ये डेंजरस पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। अब देखेंगे कितने प्रकार के होते हैं सॉलिड वेस्ट जो होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए सॉलिड वेस्ट जो होता है हमारा, type of solid waste. Solid waste mainly three types के होते हैं, अर्थात सॉलिड वेस्ट जो होता है मेनली तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक क्या होता है, म्युनिसिपल वेस्ट, जिसे हम नगर पालिका के नाम से जानते हैं। नंबर दूसरा होता है इंडस्ट्रियल वेस्ट, जो औद्योगिक कारखानों से प्राप्त होता है। नंबर तीसरा होता है हैजर्डस वेस्ट। नंबर चौथा होता है बायोमेडिकल वेस्ट, जिसे हम जैव चिकित्सा के से प्राप्त होता है ये। अब देखिए म्युनिसिपल वेस्ट, म्युनिसिपल वेस्ट के अंतर्गत कौन-कौन से मटेरियल आते हैं। तो देखिए म्युनिसिपल वेस्ट के अंतर्गत गार्बेज, एस, नए भवनों का निर्माण एवं पुराने भवनों के क्षय से प्राप्त वेस्ट, ट्रीटमेंट मैकेनिज्म से प्राप्त वेस्ट एवं स्पेसिफिक वेस्ट भी सम्मिलित हैं।
इसी प्रकार से नंबर एक देखेंगे, म्युनिसिपल वेस्ट जो होता है, फूड वेस्ट। फूड वेस्ट जो होता है, फूड वेस्ट ऐसे वेस्ट है जो जो कि वेजिटेबल एंड फ्रूट एवं खाना पकाते में हुए व्यर्थ के रूप में होता है। ऐसे वेस्ट शीघ्रता से मौसम के टेम्परेचर से डिकम्पोज हो जाते हैं। अर्थात जो फूड वेस्ट होता है ये प्रायः फूड वेस्ट ऐसे वेस्ट होते हैं जो प्रायः वेजिटेबल और फ्रूट अर्थात फल से, सब्जी और फल से एवं खाना पकाने पकाते में हुए व्यर्थ के रूप में होता है। ऐसे वेस्ट जो होते हैं शीघ्रता से मौसम के टेम्परेचर से डिकम्पोज हो जाते हैं। इसी प्रकार से हम नंबर दूसरा पॉइंट देखेंगे एस, ठीक है। ये जो होता है वुड है, कोल है, कोक है एवं अन्य ज्वलनशील पदार्थ को जलाने से प्राप्त पदार्थ राख कहलाता है, ठीक है, जिसे हम एस के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से नंबर तीसरा पॉइंट देखेंगे रूबीस। रूबीस जो होता है जिसे हम बेकार की चीज़ें कहते हैं रूबीस को, ठीक है। उस फूड मटेरियल के वेस्ट को छोड़कर सभी प्रकार के combustible and non combustible solid waste ही रूबीस कहलाता है। इसके अंतर्गत जो होता है पेपर होता है, कार्डबोर्ड होता है and plastic, garment, rubber, wood आदि कंबस्टेबल मटेरियल हैं। और ग्लास टीन के डिब्बे, एल्युमिनियम के डिब्बे, धातु के छीलन तथा डस्ट नॉन कंबस्टेबल मटेरियल हैं। इसी प्रकार से नंबर चौथा है कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशन वेस्ट। ये जो होता है इसके अंतर्गत गिरे हुए भवनों का वेस्ट तथा मकान एवं संरचना ईटीसी के बनने में ईंट, स्टोन, सीमेंट, क्ले ईटीसी व्यर्थ के रूप में प्राप्त होता है। नंबर पांचवा पॉइंट देखेंगे ट्रीटमेंट प्लांट वेस्ट। ये जो होता है विभिन्न स्वेज ट्रीटमेंट के प्लांट से सॉलिड एवं सेमी सॉलिड वेस्ट भी म्युनिसिपल वेस्ट के अंतर्गत ही आते हैं। नंबर छठा पॉइंट देखेंगे स्पेशल वेस्ट, ठीक है। ये जो होता है इसके अतिरिक्त गलियों से झाड़ू लगाना, कैच बेसिन का वेस्ट, मृत जीवों एवं जानवरों, वाहिकुलर के टूटे फूटे पार्ट आदि सब म्युनिसिपल वेस्ट के अंतर्गत आते हैं। और नंबर लास्ट हेडिंग देखेंगे सोर्स, इसके सोर्स क्या होते हैं म्युनिसिपल के, ठीक है। तो म्युनिसिपल वेस्ट के सोर्स निम्न है। नंबर पहला होता है खुले एरिया का वेस्ट, ठीक है। नंबर दूसरा होता है व्यापारिक वेस्ट। नंबर तीसरा पॉइंट होता है घरेलू तथा ट्रीटमेंट प्लांट का वेस्ट, ठीक है। तो इसी प्रकार से आज के इस टॉपिक में हमने सॉलिड Solid waste management के बारे में देखे हैं, जो कि अभी हमारा एक ही हेडिंग हो पाया है म्युनिसिपल वेस्ट। अगले पॉइंट में हम अगले वीडियो में देखेंगे इंडस्ट्रियल वेस्ट, जिसे हम औद्योगिक मैनेजमेंट कैसे करते हैं अगले वीडियो में देखेंगे। तो प्लीज़ अगर ये वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा।